हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AL classes के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज हम लोग एक चैप्टर की बात करेंगे जो है मिरर, दर्पण। आपने एक अक्सर एक कोटेशन देखा होगा आपके जो थंबनेल में या किसी पोस्ट में कि धूल चेहरे पर थी और हम आईना साफ करते रहे। तो सेम ऐसी की ऐसी कहानी है। mirror image होता क्या है, कैसे कैसे इसमें सवाल बनेंगे, सारी बातें हम लोग आज करने वाले हैं। ये नॉन वर्बल reasoning का पार्ट है, ठीक है। तो आज हम लोग शुरुआत करते हैं इसकी, चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं एबीसीडी के अक्षरों की। कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि अल्फाबेट में, अंग्रेजी वर्णमाला में जो अल्फाबेट है उसमें से कितने अक्षर ऐसे हैं जो मिरर में वैसे के वैसे ही दिखेंगे जैसे एग्जैक्टली दिखते हैं। आपने देखा होगा सामने जब आपके कांच हो तो आप देखना जो आपका दायां साइड है वो बिल्कुल लेफ्ट राइट में चला जाएगा और जो लेफ्ट वाला है वो राइट में चला जाएगा। आपने एम्बुलेंस देखी होगी, एम्बुलेंस में जो आगे की साइड में एम्बुलेंस लिखा होता है वो बिल्कुल उल्टा लिखा होता है। अगर आप सामने से देखो तो आप उसको नहीं पढ़ पाओगे। लेकिन अगर आप अपने बाइक चला रहे हो या गाड़ी चला रहे हो, उसमें पीछे की साइड अगर आप मिरर में देखोगे तो वो आपको सही नजर आएगा। जैसे देखो एग्जांपल बताता हूं मैं आपको कुछ। जैसे सबसे पहले एबीसीडी की बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग जानेंगे इसको। A B C D E F। आप खुद भी एनालिसिस करते रहना कि ऐसे कौन से अक्षर होंगे जो चेंज होंगे या नहीं होंगे, आप खुद भी मुझे बताना। I J K L M N O P Q R S T U V W X Y और जेड। देखो mirror image से मतलब क्या है, सीधा सीधा जैसे मैंने लिखा ए लिखा, ठीक है, आपको यहां एक ऐसा साइन मिलेगा, इसका मतलब है कि इस आकृति को ऐसी की ऐसी चेंज करनी है आपको दूसरी साइड में, मिरर में बतानी है। अब एग्जाम में आपके पास मिरर तो होगा नहीं, तो फिर आप क्या करेंगे, आपको अपने इमेजिनेशन पावर से इसको बताना है कि भाई ये मिरर में कैसे दिखती होगी। अब देखो इसके लिए एक लॉजिक बताता हूं मैं आपको। जैसे मेरा ये हाथ है, ठीक है, ये यहां मैंने टच कर दिया, ये वाली उंगली यहां है और अंगूठा मेरा यहां पर है, ठीक है, ये ऐसे है। आप मुझे बताओ, जब मैं मिरर में देखूंगा तो ये चीज ऐसे पलट जाती है बिल्कुल, ये अभी ऐसे है, ये बिल्कुल ऐसे पलट जाएगी। और जब ये ऐसे पलटेगी तो आप देखिए जो मेरा अंगूठा इधर की तरफ था वो अंगूठा लास्ट में चला गया क्या?
आप कहेंगे बिल्कुल सही बात है। ऐसे ही अगर मैं अंगुली की बात करूं, ये वाली उंगली सबसे नजदीक थी, जब मैं इसको पलटूंगा तो ये वाली उंगली सबसे नजदीक आएगी। यानी एक चीज तो हमने ये देखी कि साहब हम जब दर्पण में देखते हैं तो जो दाईं साइड है, जैसे ये लेफ्ट है और ये राइट है, ये अप है ये डाउन है, अगर मैं यहां से देखूं तो जब इसको मिरर में देखेंगे हम लोग, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये इसका एक सवाल आपके Delhi Police में या जिस भी एग्जाम में ये पूछा जाए उसमें जरूर आएगा। ठीक है, आपसे एक छोटी सी गुजारिश मेरी ये है कि आप इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना, इसमें आपका कुछ नहीं जाएगा लेकिन हमें बहुत बड़ा मोटिवेशन मिलेगा। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं मिरर की, तो मिरर में ऐसा होगा, यू तो आ जाएगा यहां पे, अप का अप ही रहेगा, डाउन का डाउन ही रहेगा, यानी ऊपर और नीचे वाला जो पोर्शन है वो कभी भी चेंज नहीं होगा। चेंज क्या होगा, देखो राइट जो सबसे नजदीक में था ये राइट इधर आ जाएगा और लेफ्ट वहां चला जाएगा। यानी अब अगर आप देखो तो जो राइट साइड थी वो तो हो गई लेफ्ट और जो लेफ्ट साइड थी वो हो गई राइट, यानी कि दायां और बायां आपस में चेंज हो जाएगा, अप एंड डाउन चेंज नहीं होगा। ये सबसे खास बात है मिरर की। अब अगर मैं एबीसीडी में ए को देखूं तो आप देखो ये ए ऐसा दिखता है कि भाई जो ऊपर वाली साइड है वो ऐसी की ऐसी आ जाएगी और ये भी ऐसा का ऐसा आ जाएगा, ये भी ऐसा का ऐसा आ जाएगा। इसका मतलब आप ये कह सकते हैं कि अगर एबीसीडी में ए को अगर मिरर के सामने रखा जाए, आप ये काम घर पे भी करके देख सकते हो, अगर मिरर के सामने रखा जाए तो इसके जब मिरर में देखोगे तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा। जैसे अब आपको मैं घर पे प्रैक्टिस करने के लिए एक दो छोटी छोटी चीजें बताता हूं। जैसे मान लीजिए आपका नाम है दीपक, ये दीपक मैंने लिखा और आपसे कहा गया कि साहब इसका mirror image बनाइए, तो आप कैसे बनाएंगे? तो आप इसके लिए क्या करेंगे भाई, ये वाली लाइन ऐसी की ऐसी रहेगी, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये जो क है ये क ऐसे हो जाएगा, ठीक है। अगर इस प की बात करूं मैं तो भाई ये वाला हिस्सा जो इधर था वो इधर चला जाएगा, ये प। और अगर द की बात करूं तो देखो ये वाली मात्रा तो मुझे पता है कि ये तो यहां आ जाएगी। अगर द की बात करूं तो अभी तो ये बना हुआ था ऐसे, अब ये बन जाएगा ऐसे। यानी अगर आप दीपक को देखोगे मिरर में तो आपको ऐसा दिखेगा दीपक। आप मेरी बात मानना, इसका स्क्रीनशॉट लेना, इसको छुपा लेना और इसको देखना। इसको जब आप मिरर में देखोगे तो आपको सही सही दीपक नजर आएगा। और आप क्या ट्राई कर सकते हैं, और आप ट्राई इसको घर पे लिखने की करना, इससे होगा क्या, आपको ये जो concept है ये जबरदस्त क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने लिखा कि मेरा भारत महान है। अब यह हो सकता है आपको ऐसे पढ़ने में नहीं आए, लेकिन आप मेरी बात मानना और आप जिस भी मोबाइल में देख रहे हैं इस मोबाइल को एक साइड रखना और अपने किसी दूसरे बंधु का मोबाइल लेना और उसमें आप जो सेल्फी मोड है उसमें आप इसको एक्टिव करना, आपको नजर आ जाएगा मेरा भारत महान है। ठीक है ना। आप ये ट्राई करके देखना, घर पे भी आप लिखकर देखना। जैसे आपका नाम है, मेरा नाम लिख देता हूं, जैसे अंबालाल है तो ये लिखा मैंने, अगर आप इसको देखोगे तो आपको नजर आ जाएगा कि साहब ये अंबालाल लिखा हुआ है। अब हो सकता है ये ऐसे देखने में तो आपके पढ़ने में नहीं आए, लेकिन जब आप इसको मिरर में देखेंगे तो आपको ये बिल्कुल सीधा अंबालाल दिखेगा। हालांकि अंबालाल सीधा ही है, इसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी ये आपको मेरा जो नाम है वो एकदम आपको सटीक नजर आएगा। ठीक है ना। तो ये आप प्रैक्टिस घर पे करके देखना। अगर इस चीज के आगे मैं यहां मिरर लगा दूं तो ये बिल्कुल मेरा भारत महान हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात आप ध्यान रखना। आज के बाद आपको इस चैप्टर में कभी दिक्कत नहीं आएगी अगर आपने इस तरीके से प्रैक्टिस की है और अगर ये जो मैंने concept समझाया अगर ये आपके समझ में आ गया तो। अब हम लोग बात कर रहे थे अल्फाबेट की कि साहब अल्फाबेट में ऐसे कौन कौन से अक्षर होंगे जो चेंज नहीं होने चाहिए। तो देखो, सबसे पहले मैं अगर ए के मिरर की बात करूं तो भाई ए का mirror Image जो बनेगी वो बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसी की ऐसी बनेगी, यानी कि ए कभी भी चेंज नहीं होगा। अगर मैं बी की बात करूं तो देखो बी अभी तो ऐसा दिखता है, जब मैं इसको मिरर में देखूंगा तो भाई ये जो खड़ी लाइन है ये तो इधर आ जाएगी और ये आ जाएगा इधर, यानी कि ये चेंज हो जाएगा। तो भाई बी की mirror Image वैसी की वैसी नहीं बनेगी जैसा ये अभी है। अगर सी को भी देखूं तो ये भी पलट जाएगा, डी को देखूं ये भी पलट जाएगा, ई को देखूं ये भी पलट जाएगा, एफ को देखूं ये भी बदल जाएगा, जी भी बदल जाएगा। लेकिन अगर आप एच को देखो तो भाई एच की mirror Image जो है वो एग्जैक्ट वैसी ही बनेगी। यानी एच को अगर आप कांच में देखोगे ना, ऐसे एच लिख के और उसको बिल्कुल कांच में देखना, आपको एच एच जैसा ही दिखेगा, बिल्कुल भी चेंजेस नहीं आएंगे। तो ये दूसरा अक्षर हो गया अंग्रेजी का जो मिरर में देखने पर ऐसा का ऐसा ही दिखेगा। ठीक है, आई की बात करूं तो आई भी ऐसा का ऐसा दिखेगा, आप घर पे इसको ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जे को देखूं तो जे पलट जाएगा, के भी पलट जाएगा, एल भी बदल जाएगा, एम को देखूं एम ऐसा का ऐसा रहेगा, एन भी बदल जाएगा, ओ ऐसा का ऐसा रहेगा, पी बदल जाएगा, क्यू बदल जाएगा, आर बदल जाएगा, एस बदल जाएगा। टी को देखूं तो टी नहीं पलटेगा, यू भी नहीं बदलेगा, वी भी नहीं बदलेगा, डब्ल्यू भी नहीं बदलेगा, एक्स भी नहीं बदलेगा। ठीक है, अब सबसे मेन मुद्दा जो आपके फंसता है वो फंसता है वी में, वाई में। यहां तक तो जिंदगी में सब कुछ सही सही चल रहा था, आप लोगों ने यहां तक तो निपटा दिया मामला।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ और दस अक्षर तो हो गए। अब सबसे मेन मुद्दा है कि साहब वाई का क्या किया जाए। अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछता कि साहब ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जिनको अगर मिरर में देखा जाए तो वो हूबहू वैसी ही दिखती है जैसी वास्तविकता में है, तो अगर आपके सामने ऑप्शन आ जाते हैं कि साहब नौ, दस, ग्यारह और बारह, तो 90% बच्चे दस तक तो पहुँच जाएँगे, इसमें तो दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अपने साथ समस्या क्या है, हम जब वाई को लिखते हैं ना तो हम लोग ऐसे लिखते हैं, इसलिए अपने दिमाग में इमेज ऐसी बनी हुई है कि साहब वाई ऐसा ही दिखता है। जब इसको हम मिरर में बदलेंगे तो साहब ये वाला हिस्सा ऐसे चला जाएगा और ये ऐसे, तो ये लेकिन ये गलत है, ऐसा होता नहीं है। आप हमेशा ध्यान रखना कि वाई जो बनता है वो वाई एग्जैक्ट ऐसा बनता है, ऐसा बनता है, ठीक है ना। और अगर इसको आप मिरर में देखेंगे तो ये बिल्कुल हूबहू ऐसा ही दिखेगा। तो ऐसे कितने अक्षर हैं जिनको मिरर में देखने पर वैसे के वैसे ही दिखेंगे, तो ऐसे अक्षर हैं ग्यारह, और ये आपका सही जवाब है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई हमारी अल्फाबेट की। नाम मैंने आपको बता दिया कैसे लिखकर आप देख सकते हैं। आप इसके लिए एक काम और कर सकते हैं, जैसे किसी कागज पर आप कुछ भी लिख लेना, भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, या आपने लिख लिया मान लो, आप उस कागज को पलट के देखना, पीछे की साइड में आपको वैसा का वैसा नजर आ जाएगा, ठीक है। और आप खुद अपनी तरफ से इसको मिरर के टाइप में लिखना, अगर आप लिख सकते हो तो। मैंने अभी आपको लिखना बताया है कैसे लिखते हैं, आप अगर लिख सकते हो तो एक बार लिखकर देखना और फिर सीधा करोगे तो आप सीधा पढ़ सकते हो इसको, ठीक है। तो अब हम लोग क्वेश्चंस की शुरुआत करें कि इसके क्वेश्चन कैसे आते हैं साहब। तो देखो क्वेश्चन आपको इसके दो तीन टाइप के मिलेंगे। एक तो मिल जाएँगे ये वाले, एक मिलेंगे आपको कोई अंग्रेजी की कोई स्पेलिंग दी होगी और उस स्पेलिंग के आधार पर आपको पूछा जाएगा कि इसकी mirror Image कैसी बनेगी। देखो एक वाटर मिरर भी होता है, वो बनता है एग्जैक्ट ऐसे, उसको हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे, उसको इस बार नहीं पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास जो आएगी उसमें आपको वाटर मिरर भी मिल जाएगा। तो देखो जब भी नॉन वर्बल का सवाल आ जाए, केवल मिरर की बात नहीं कर रहा, कोई सा भी सवाल आ जाए, तो आपको करना क्या है, आपको हमेशा एक बात ध्यान रखनी है, किसी भी एक पॉइंट को आप पकड़ें। अगर आपने पूरी इमेज देखी तो इसका मतलब आप इसमें उलझ जाओगे, क्योंकि ये सारे एक जैसे नजर आएँगे आपको। आप किसी भी एक छोटे से पॉइंट को पकड़ो, जैसे मैंने ये देखा, मैं ये देख रहा हूँ कि साहब ये मेरी एक इमेज बनी हुई थी और इसमें इधर दो गोले हैं, इधर एक गोला है और इधर ये एक त्रिभुज है, ठीक है।
अब मुझे इसकी mirror image बनानी थी, तो मैं क्या करूं, मुझे ये नजर आ रहा है कि साहब ये जो दो गोले हैं ये तो बनेंगे नजदीक में बिल्कुल, ये जो ऊपर वाला गोला है वो यहां चला जाएगा और ये त्रिभुज बनेगा यहां पर, ठीक है। अब आप देखो, अच्छा एक चीज और ध्यान रखना है इसमें कि ये त्रिभुज पलटेगा नहीं। क्यों नहीं बदलेगा? क्योंकि लेफ्ट वाला हिस्सा लेफ्ट में रहेगा, राइट वाला हिस्सा राइट, सॉरी लेफ्ट और राइट ही आपस में चेंज होंगे, ऊपर और नीचे वाला हिस्सा कभी भी नहीं बदलेगा मिरर में। तो आप यहां देखो तो भाई ये तो एग्जैक्ट ऐसा का ऐसा ही बनना चाहिए था। हाँ ये जरूर है अगर ये इधर की तरफ होता तो उधर की तरफ चला जाता है। अब आप ऑप्शन काट के करना है इसमें, सबसे बढ़िया तरीका है ये। इस दुनिया में, इस पृथ्वी में जितने भी नॉन वर्बल के सवाल हैं उनके लिए सबसे आसान तरीका यही है कि आप इसको ऑप्शन काट के करें। जैसे ये दूसरा वाला है, ये कट गया, ये नहीं हो सकता क्योंकि त्रिभुज उल्टा दे रखा है। ये वाला भी नहीं हो सकता क्योंकि त्रिभुज उल्टा दे रखा है। अब आपके पास दो ही ऑप्शन बचे। अब आप एक बात बताओ, जो गोले इधर की तरफ थे वो इधर की तरफ ही तो आएंगे, वो ऊपर थोड़े ना चले जाएंगे। तो भाई ए ऑप्शन भी नहीं हो सकता, तो मेरा आंसर क्या हो गया? मेरा आंसर हो गया सी ऑप्शन। ऐसे अगर आप ऑप्शन काट काट के करेंगे तो ये सवाल पांच से दस सेकंड में हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से एकदम 99% एक्यूरेसी के साथ होगा। लेकिन आप सब्सक्राइब करना मत भूलना, मत भूलना, मैं फिर कह रहा हूं आपको बहुत फायदे की चीजें मिलने वाली है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो अब ये उल्टा सीधा सा नजर आ रहा है आपको। यहां आपको करना क्या था, यहां आपको यह करना है कि आपको इधर दे रखा है ये, ये एरो जिधर दिखे मतलब आपको मिरर उधर की तरफ बनाना है। यानी कि अभी आपको ये दे रखा है, आपको इसको ऐसे बदलना है। अब एक बात बताओ, जब आप इसको ऐसे बदलोगे तो ये वाला जो हिस्सा है ये हिस्सा बिल्कुल नजदीक आ जाएगा, यानी कि ये हिस्सा अब की बार जो है वो ऐसे रहना चाहिए, ऐसे रहना चाहिए। तो भाई पहले ऑप्शन में है, दूसरे में भी है, तीसरे में भी है, चौथे में भी है, ये तो सब में ही है। फिर, फिर आप देखो कि साहब ये गोला है और इसमें ये जो मछली है इसकी पूंछ इधर की तरफ है, तो अब की बार वो पूंछ जो है वो आपकी इधर की तरफ होनी चाहिए थी। तो आप देखो इसमें नहीं है, इसमें है, इसमें है, इसमें नहीं है, यानी दो ही ऑप्शन बचे आपके पास, ठीक है। अब आप किसी भी चीज को देखो तो भाई ये जो एरो है ये मछली के मुंह की तरफ है। अगर आप ये इस पोर्शन को देखो तो आपको नजर आ जाएगा कि साहब ये जो एरो है ये मछली के मुंह की तरफ है। अब आप बताओ कि आप जब मिरर में देखोगे तो क्या ये एरो चेंज होकर पूंछ की तरफ थोड़ी आ जाएगा, ये तो रहेगा तो मुंह की तरफ ही। तो आप यहां से देखो तो देखो इसमें ये पूंछ की तरफ है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब मेरा आंसर क्या हो जाएगा, मेरा आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ऐसे आप ऑप्शन कट कट के करो, आपका काम हो जाएगा बहुत जल्दी। और करते हैं हम लोग प्रैक्टिस। ये देखो ऐसा एक सवाल दिया था आपको, अब की बार मिरर आपको इधर बनाना था, तो भाई पहली बात तो इस झोपड़ी से तो अपना आंसर आना ही नहीं है, क्योंकि ये तो ऐसी कैसी रहेगी। हाँ, ये झंडा जरूर चेंज कर सकता है ये, आप देखो झोपड़ी चारों में एक जैसी दी हुई है, इसने इसने इस झंडे को चेंज कर दिया। अब भाई झंडे का जो राइट वाला हिस्सा है वो तो लेफ्ट में चला जाएगा ना, यानी ये ऐसे बदल जाएगा, यानी कि ये जो झंडा है ये आपका ऐसा बन जाएगा, ठीक है, ये ऐसा बन जाएगा। अब देखो मैंने कहा एक ही पॉइंट को पकड़ना है आपको, अगर आप पूरे डायग्राम को देखने लगे ना तो मुश्किल हो जाएगी आपके लिए। तो ये इस, ऐसा किस किस में है? पहले ऑप्शन में है साहब, दूसरे में नहीं है, तीसरे में है और चौथे में नहीं है। अब इन दोनों में आप ये देखो कि इनमें चेंज क्या चीज है। अब जब आपके पास दो ही ऑप्शन बचे हैं तो ये तय है कि एक ही कटना है, और आप सही सही बताओ, आपको आपकी मम्मी के समय आंसर तो एक ही होता है। किसी भी क्वेश्चन का अगर हम आंसर देखें तो आंसर एक ही मिलता है अपने को। तो इन दोनों में से क्या आंसर हो सकता है? अब आप ये देखो कि साहब ये जो पेड़ था ये इधर की तरफ झुका हुआ है, यानी कि इसके ये जो झोपड़ी है इसके दूसरी तरफ में ये झुका हुआ है। अब हम अगर मिरर में देखेंगे तो ये चेंज थोड़ी ना हो जाएगा, ये तो ऐसा का ऐसा रहेगा भाई। तो यहां इसने जो है इस झोपड़ी की तरफ झुका दिया, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए। आज के बाद चाहे आईएएस के एग्जाम में, चाहे आरएएस के एग्जाम में, चाहे किसी भी पीएससी के एग्जाम में पूछा जाए आपसे, या किसी भी एग्जाम में, एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, किसी भी एग्जाम में नॉन और ये मिरर वाला सवाल आपसे कभी गलत नहीं होगा, ये ध्यान रखना आप। ये क्लास पूरी देख लो, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट देखो, लेकिन मेरा एक ही concept है कि आप किसी भी एक पॉइंट को देखें, अगर आपने सब पॉइंट को देखा तो मामला गड़बड़ है। यहां देखो, यहां अगर मैं देखूं इसको इधर की तरफ बनाऊं तो भाई ये आगे जाकर ये गोला इधर की तरफ बनेगा, ये ऐसे बनेगा। ये जो बॉक्स इधर था ये जितना नजदीक है उतना ही नजदीक रहेगा अभी भी। ये यहां बन गया, ये वाली लाइन यहां आ गई, और ये देखो ये वाला पोर्शन नजदीक है तो ये वाला पोर्शन नजदीक बन जाएगा आपका, ये ऐसे बनेगा, ठीक है, ऐसे। और ये वाली लाइन दूर है तो ये वाली लाइन इधर जाके दूर बन जाएगी, ये ऐसे बन जाएगी और ये ऊपर बन जाएगी। लेकिन आपको पूरा डायग्राम बनाना नहीं है, आपको तो क्या करना है, आप तो सिर्फ इस गोले को देखो। सबसे पहले जो मोटी मोटी चीज दिखती है उसको देखो आप। तो कि साहब हमने गोले को देखा, ये इधर की तरफ था, आपकी बार इधर की तरफ होगा। तो देखो पहले ऑप्शन में नहीं है, दूसरे में है, तीसरे में नहीं है और चौथे में नहीं है। आपने सिर्फ गोला देखा और आपका आंसर आ गया। अब इससे बेहतरीन तो क्या ही हो सकता है भाई, इससे जबरदस्त मुझे नहीं लगता है कि कुछ होना है और, ठीक है। और सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है आपको, फिर नुकसान क्या है? एक बेल बटन, एक सब्सक्राइब बटन ही तो दबाना है, इतनी सी बात तो मान ही लेते हैं गुरुजी की।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। यहां आपको चारों चीजें चेंजेज है, आप चारों को मत देखो, आप तो किसी एक चीज को देख लो कि साहब जैसे यहां एन है, दोनों तरफ एन है, तो यानी नीचे वाला एन जो है वो तो आपका बदला हुआ आएगा। तो ये किस किस में है ये देखो आप, तो नीचे वाला एन बदला हुआ है, यहां भी बदला हुआ है, यहां जेड को ही कर दिया इसने जबरदस्ती, ये नहीं होगा। अब देखो ऊपर वाला एन अगर उल्टा था तो अब की बार सीधा आएगा, तो ऊपर वाला एन सीधा है, ये उल्टा, दोनों उल्टे दे दिए इसने, ये वाला भी सीधा है। अब इन दोनों में ये देख लो कि साहब अब चेंज क्या है। जैसे अगर मैं इस एन को देखूं, इस एन की पोजीशन देखूं, तो इसमें एन सीधा है, इसमें एन उल्टा है, इसका मतलब इस एन को अगर मैंने देख लिया तो मेरा आंसर आ जाएगा। अब यहां देखो आप, ये वाला एन हमने चेक कर लिया, ये वाला एन यहां सीधा दिख रहा है, तो हमने अभी पढ़ा है कि अल्फाबेट में एन चेंज हो जाता है। अगर आप मिरर में देखोगे तो एन तो चेंज होगा ना, तो ये वाला एन चेंज हो जाएगा, इसमें चेंज नहीं है, इसका मतलब मेरा आंसर क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। ठीक है, किसी एक पॉइंट को देखना है अपने को। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, ये ई दिया हुआ है आपको, ये बदल जाएगा ई ऐसे, ठीक है। तो पहले तो ये देखो ये ई ऐसा किसमें दिख रहा है, पहले में नहीं है, दूसरे में नहीं है, तीसरे में नहीं है, चौथा आंसर हो जाएगा। बताओ क्या दिक्कत है इसमें। अगर आपको ठीक लगे तो आप मुझे बताना जरूर कमेंट बॉक्स में, और आपकी कोई क्वेरी भी हो, कोई समस्या भी हो तो आप, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूं आपके और मैं रिप्लाई भी करता हूं। आप मुझे बता देना उसमें कि सर ये समस्या आ रही है, मैं कोशिश करूंगा पूरी तरह उसको सोल्व करने की। आगे देखो, जैसे जून लिखा हुआ है और अपने को इधर बताना है इसमें, तो पहली बात तो कौन कौन सा अक्षर चेंज नहीं होगा आपको पता है, यू कभी भी चेंज नहीं होगा, यू ऐसा का ऐसा ही रहेगा। तो पहले देख लेते हैं यू किस किस में है। भाई ये जब चेंज होगा तो ये जे जो है वो ऐसे बनेगा और यू दूसरे नंबर पे आएगा। देखो इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, यानी कि जे यू को इसने चेंज किया ही नहीं। अब आप तो जे देख लो कि साहब जे ऐसा होना चाहिए था, जब पलटेगा तो जे ऐसा होना चाहिए था। जे पहले में ऐसा है, इसमें भी ऐसा है, इसमें नहीं है, तो ये ऑप्शन हमारा कट गया। अब आप देखो इनमें सेम क्या क्या है, जे भी सेम है, यू भी सेम है। अच्छा हमें ये भी पता है एन और ई दोनों ही चेंज होंगे, जबकि इसने यहां अगर देखो तो बिना चेंज के रख दिया एन को, एन को वैसा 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 का वैसा थोड़ी दिखता है मिरर में। यहां देखो आप कि साहब एन भी तो चेंज है, इसमें भी चेंज है, लेकिन ई इसमें चेंज नहीं किया, ऐसा कैसा दे दिया। जबकि मिरर में आप जब देखोगे तो ई तो बदल जाएगा ना, तो बस अपना आंसर क्या हो जाएगा, यहां से सी आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं हम लोग, यहां देखो आप क्या कर सकते हैं, मैं सिर्फ इस पॉइंट को देख लेता हूं। देखो ऐसा नहीं है कि ये सवाल मेरे कोई रटे रटाए हैं, आप किसी भी जो मिरर का सवाल है किसी भी बुक से उठाकर करना और किसी भी एक पॉइंट को देखकर करना, आपसे सारे सवाल हो जाएंगे, ठीक है ना। तो देखो मैं इस पॉइंट को देख लेता हूं, मुझे पता है ये पॉइंट यहां नजदीक है तो यहां भी नजदीक ही आना चाहिए था, यानी कि इस वाले बॉक्स में आना चाहिए था। पहले में है, दूसरे में है, तीसरे में नहीं है, हटा दो। आगे देखो, ये दो लाइनें एक तरफ है, तीन लाइनें एक तरफ, ये ये इधर वाली तीन लाइनें एक तरफ है। तो आप जब मिरर में देखेंगे इसको तो भाई ये लाइनें, ऐसा थोड़ी है कि तीन लाइनें उठ के इधर की तरफ आ गई, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है ना। तो आप देखो, अगर इस ऑप्शन में देखो तो इसमें ये इधर की तरफ है, ये इधर की तरफ है, ठीक है मामला, ये हो सकता है अपना आंसर। ये देखे तो ये आंसर कभी नहीं हो सकता। इसमें दो लाइनों को इसने भाई ने नीचे भेज दिया तो ऐसा भी पॉसिबल नहीं है, ये भी आंसर नहीं हो सकता। तो फिर ऑप्शन ही आपके पास एक ही बचा, बी ऑप्शन। ठीक है, आगे चलते हैं। इसको देखो, इधर की तरफ आपको मिरर बनाना था, तीन लाइनें इधर है, ये लाइनें इधर जब गोला बनेगा तो इसमें ये इधर होंगी, क्योंकि जो जितनी दूर है वो उतनी दूर बनेगा। अगर आप यहां से देखो मेरे अंगूठे को, तो भाई ये इधर बन जाएगा, यानी कि अंगूठा दूर चला जाएगा, और ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन यहां बनेगा ऐसे। अब आप ये देखो ये किस किस में है, ये पहले ऑप्शन में भी है, दूसरे में भी है, इसमें नहीं है। और एक इसने इसने इसके नजदीक ला दिया इसको, ये जो नीचे छोटा सा ये ये जो डंडा सा लगा हुआ था इसको इसके नजदीक ला दिया, ऐसा पॉसिबल नहीं है। और ये डंडा जब इधर घूम रहा है, आगे जाके ये इधर घूम जाएगा, तो क्यों ना ये आंसर कभी नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें डंडे को ऐसे ही घुमा रखा है। तो भाई जब हम मिरर में देख रहे हैं तो कुछ तो चेंजेस होना चाहिए ना, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, ए ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, ये देखो इधर की तरफ हमें बनाना था, तो सबसे पहले तो ये बॉक्स, ये क्रॉस जो है वो किस किस में है, देखो क्रॉस में भी एक बात ध्यान रखने वाली थी, और वो ये थी कि साहब ये कोनों से शुरू हो रहे थे दोनों ही, इसमें कोनों से शुरू है, इसमें भी कोनों से शुरू है, इसमें नहीं है। ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान देनी है। आगे अगर आप इसमें देखो तो इसमें इस लाइन को इसने बड़ा कर दिया और इस लाइन को इसने ऐसे सीधी की सीधी रख दी, जबकि अगर आप ऊपर की तरफ ये देखो तो ये तिरछे हैं दोनों ही, ठीक है ना, तो ये भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। अब ये दो बचे हमारे पास, भाई जब ये ऐसे है, अभी तो ऐसे है, जब इसको पलटेंगे तो ये वाली साइड तो चेंज हो जाएगी ना भाई, ये जो नजदीक है ये वाला तो नजदीक ही बनेगा ऐसे, और आगे जाकर ऐसे बनेगा ये। ये वाला किसमें है, ये वाला है हमारा ए ऑप्शन में। हालांकि इसमें लाइनें बहुत ज्यादा है, अगर लाइनों के हिसाब से देखो तो इन चारों में से कोई भी आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें देखो कितनी लाइनें हैं। लेकिन अब यहां से देखा जाए तो ए ऑप्शन मेरा सही आंसर होगा। ठीक है, आगे चलते हैं।
अब ये देखो आप, यहां क्या हो सकता है, हमें इसको ऐसे बदलना है। जब ऐसे बदलेंगे तो एक बात बताओ, ये गोला जो है ये इन दोनों घूमे हुए जो है इनके बीच में रहेगा, जहां कहीं रहेगा। इसमें तो गोला ही नहीं दिया इसने, ऐसा थोड़ी है गायब हो जाएगा। आप मिरर में अपनी शक्ल देखो और आप गायब ही हो जाओ, या ऐसा हो सकता है आपकी नाक गायब हो जाए, आपका मुंह गायब हो जाए, आपकी आंखें गायब हो जाए, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है ना, ऐसा मिरर देखेंगे ही नहीं हम। यहां देखो ये ऐसा का ऐसा रखा है इसने। एक बात बताओ, कोई भी इमेज अगर आप मिरर में देखोगे तो क्या वो ऐसी की ऐसी रहनी है क्या? ऐसी की ऐसी कभी नहीं रहनी है, तो ये आंसर भी नहीं हो सकता। अच्छा, अब एक और दो, ये दो ऑप्शन बचे और दोनों मुझे सेम सेम से नजर आ रहे हैं, बस एक चीज को छोड़ के। यहां इसने ये ये भी सही बनाया है, ये भी सही बनाया है, इसने ये भी ठीक बनाया है, ये भी ठीक बनाया है, ये भी लगा दिया इसने छोटा सा, इसने ये इधर लगा दिया। तो अब करें क्या? अगर आप देखो तो यहां एक चीज का गड़बड़ है कि एक में तो इसने लाइन को ऐसे भेज रखा है, एक में लाइन को इसने ऐसे भेज रखा है। तो करें क्या, जब आप इसको पलटोगे तो आप तो ये देखो कि ये जो आखिरी चोटी है, ये आखिरी चोटी इधर की तरफ आनी चाहिए, क्योंकि ये जितनी दूर है उतनी दूर यहां बनेगी। तो भाई ये ऐसे ही बनेगी, ऐसे बनेगी ये। तो भाई ये ऐसी है किसमें, ऐसी सी ऑप्शन में है, तो डी ऑप्शन भी मेरा आंसर नहीं होगा। ठीक है, अच्छा लग रहा है आपको, बढ़िया लग रहा है, गुड, देखते रहिए, आगे चलिए। अब ये देखो, किसी भी एक लाइन को मैंने कहा जब आप ऐसे पलटेंगे तो ये वाला कोना जो है वो वो कोना यहां आ जाएगा और ये लाइन बिल्कुल ऐसे चली जाएगी, और जितनी भी सारी लाइनें होगी वो बिल्कुल ऐसे, ऐसे नीचे आएंगी इसके। ठीक है, तो आप देखो ये पहले मैं जबरदस्ती में ऊपर की साइड पहुंचा गया, ऐसे पहुंचा दिया, नहीं हो सकता ये आंसर। ये वाला, ये वाला आ, देखो ये लाइन तो इसने सही पहुंचाई है, लेकिन इनको ऊपर की तरफ पहुंचा दिया, ऐसा पॉसिबल थोड़ी है। इसमें ये हमारी ऐसी लाइन बन रही है, ये वाला जो है ये भी कट जाएगा। यानी एक अगर आप बड़ी लाइन को भी देखते तो उससे भी आपके सारे ऑप्शन कट जाते, केवल इस एक को छोड़ के। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, सी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। आगे चलते हैं, ये देखो इसमें क्या करें हम लोग, इसमें हम लोग ऐसा कर सकते हैं, जब इस, इसकी mirror image बनाएंगे तो भाई ये वाला गोला जो है वो यहां आएगा ना, भाई ये जितना नजदीक है उतना ही नजदीक बनेगा ये। तो भाई इसके नजदीक है किस किस में, यहां कॉर्नर पे यहां नहीं है, कॉर्नर पे यहां भी नहीं है, और कॉर्नर पे यहां भी नहीं है, तो आंसर क्या आ जाएगा, बी। मुझे और कोई ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, और कोई चीज देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, केवल एक ही इतनी सी चीज देखी और अपना आंसर आ गया। देखो reasoning आपको क्यों दी जाती है, आपको यह बात समझनी पड़ेगी। आप राजस्थान पुलिस में या Delhi Police में या जिस भी पुलिस में लगते हैं तो आपको कोई बीच में आके रोक के ऐसे पूछता नहीं है कि भाई साहब बताओ अंग्रेजी में सत्रहवां अक्षर क्यों ही क्यों होता है। कभी पूछा किसी पुलिस वाले से आपने? वो अंदर कर देगा कि आजा भैया मैं बताता हूं तेरे को। लेकिन क्यों पूछा जाता है, आप सोचे। आपको इसलिए पूछा जाता है कि साहब अगर आप किसी ट्रैफिक में खड़े हैं और चारों तरफ आप चौराहे पे खड़े हैं, इधर से भी साधन आ रहे हैं, इधर से भी साधन आ रहे हैं, इधर से भी साधन आ रहे हैं और पीछे से भी साधन आ रहे हैं। अब आप उनको एक साथ मैनेज कैसे करोगे, ज्यादा अर्जेंसी किसकी है वो आपको देखनी है, इसीलिए आपको reasoning दी जाती है। मतलब आप क्विक डिसीजन ले सकें, ज्यादा जल्दी कैसे करें। अगर आपने मान लो reasoning में भी रट्टा मार लिया तो फिर वो reasoning थोड़ी हुई। reasoning तो उसको कहते हैं कि आप तुरंत क्विक डिसीजन लो, फटाफट से एक मिनट में डिसीजन लेना है आप, ठीक है ना। तो डिसीजन मेकिंग जो है वो आपका मजबूत होना चाहिए। और ये चीजें आएंगी आपकी प्रैक्टिस से कि आप किसी सवाल को कितने तरीके से और कितना बेहतर तरीके से सोच सकते हैं। मेन बात है ये, ठीक है ना। क्योंकि कोई अगर पुलिस में लग गया तो आपने नहीं देखा होगा कि उसके बाद में उससे किसी अफसर ने भी reasoning का कोई सवाल पूछा होगा, कभी नहीं पूछा। लेकिन क्यों पढ़ाया जाता है फिर reasoning? आप में पता होना चाहिए पुलिस जाती किसमें है। पुलिस तो झगड़े निपटाने के लिए तो जाती है। अब मान लो वहां जाके भी पुलिस खुद उलझ जाए कि नहीं तूने इसको गाड़ी कैसे बक दी, तो मामला खराब है। तो वो शांति से समझाइश करके और फिर आते हैं। और ये जिसकी तर्क शक्ति बढ़िया होगी वो ये काम अच्छे से कर पाएगा। इसीलिए हर एग्जाम में आप चाहे यूपीएससी देख लो, चाहे आरपीएससी देख लो, चाहे कोई सा भी एग्जाम देख लो, उसमें reasoning जरूर आती है, ठीक है ना। क्योंकि कल को आप अफसर बनोगे तो reasoning बहुत जरूरी है आपके लिए। अब ये क्वेश्चन देखो आप, अगर मैथमेटिक्स की बात करें तो मैथमेटिक्स में कितने अक्षर होते हैं? एक मुझे जीरो लगता है जो कि चेंज नहीं होता अगर इधर से उधर देखें तो, बाकी एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, एक आठ ऐसा है जो चेंज नहीं होता, नौ और दस बाकी सब चेंज हो जाते हैं, ठीक है ना। तो यहां से देखो जब आप इसको पलटोगे तो दो भी बदल जाएगा, चार भी बदल जाएगा, छह भी बदल जाएगा। ऊपर वाली लाइन में दो चार छह ऐसे होने चाहिए, दो और चार और सबसे आखिरी में छह, ऐसा होना चाहिए। अब देखो ये किस किस में है, इस ऑप्शन में नहीं है, इस ऑप्शन में इसने सीधा ही दे दिया दो चार छह, इसमें भी नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहां से, सी ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, ये देखो प्रेयर लिखा हुआ है। अब इसने एक गड़बड़ कर दी, इसने कहीं ये नहीं दिया कि साहब इधर बनाए हम, इधर बनाए या इधर बनाए। तो अगर ऐसी कोई कंडीशन आवे तो आपको करना क्या है, आपको इधर की तरफ ही बनाना है। मिरर जो बनाना है वो mirror image इधर की तरफ ही बनानी है। तो अब आप देखो यहां से सबसे आखिरी में पी आएगा और वो भी बदल के, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, आंसर क्या हो जाएगा सी। बस खत्म कहानी। सिर्फ एक अक्षर को देखना है और अगर आपने सारी प्रेयर को देखा तो फिर आप दुआएं करोगे कि हमें भगवान नौकरी लगा दे, ठीक है ना। तो आपको सिर्फ एक अक्षर देखना था, आप इसको ना देखते आप आर को देख लेते, आर भी बदल जाता। तो भाई आर भी बदल जाएगा लेकिन आएगा तो पहले नंबर पे ही, इसमें नहीं है, इसमें था, इसमें था, इसमें नहीं था। तो ये दो ऑप्शन तो आर से भी कट जाते हैं आपके, एक ही ऑप्शन बचता आपका, ठीक है। आगे चलते हैं, अब देखो इसने ये ऊपर की तरफ ही दे दिया, तो ये एक्चुअल में वाटर मिरर की इमेज बनेगी। लेकिन अगर ये सवाल हमारे आ गया तो हम बना लेते हैं कि जो जितना पास है वो उतना पास ऐसे बन जाएगा ये, ठीक है ना। जब हम इसको ऐसे चेंज करेंगे तो ये चोंच जो है वो नीचे की तरफ आ जाएगी, इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है, और ये जो बक्सा है ये बीच में आएगा और ऊपर वाला खाली रहेगा, तो ऊपर वाला खाली इसमें है, इसमें नहीं है, तो बी आंसर मेरा हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल, यहां अगर आप देखो तो भाई चारों जो है वो एक सेंटर में आएंगे और ये चोंच जो है वो इधर की तरफ आएगी, ठीक है। आप देखो चारों सेंटर में तो है लेकिन चोंच इधर की तरफ नहीं है, तो ये नहीं हो सकता आंसर, ये भी नहीं हो सकता। अच्छा ये और ये चोंच तो इधर की तरफ है लेकिन इसने गोलों को ही किसका दिया, तो ऐसा थोड़ी पॉसिबल है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। आगे देखो, इसमें देखो, इसमें क्या कर सकते हैं, ये जो बॉक्स है हम केवल इसको देख लेते हैं कि साहब ये बॉक्स यहां होना चाहिए था, इस ऑप्शन में भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है और इसमें है, यानी तीन ऑप्शन एक जैसे हैं। आगे देखते हैं, अगर इन लाइनों की बात करूं तो देखो नजदीक में छोटी वाली लाइन रहेगी और बड़ी वाली जो है वो बाद में आएगी, और आएगी इसी कोने पे, इसमें नहीं है ये, इस कोने पे है तो सही लेकिन बड़ी वाली पहले है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा यहां से, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, दो तीन क्वेश्चन और है। क्लास थोड़ी सी अपनी लंबी रही लेकिन सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए। इसमें मैथमेटिक्स भी आ गई, इसमें डायग्राम भी आ गए, इसमें अल्फाबेट भी आ गया, सब कुछ आ गया आपका इसमें। यहां से देखो डेनियल को बनाना है अपने को, तो भाई हम तो एल को ही देख लेते हैं कि एल ऐसा होना चाहिए था साहब, हल्का सा इसने ये ऊपर लगा रखा है और एल ऐसा होना चाहिए था, इसमें नहीं है एल ऐसा, इसमें है, इसमें है, इसमें नहीं है। अब आपके पास दो ऑप्शन बचे। अब आप तो ये देखो कि साहब इन दोनों में फर्क क्या है, एल ऐसा कैसा है, ई ऐसा कैसा है, आई ऐसा कैसा है। एन एक बात बताओ, जब mirror Image बनेगी तो एन तो चेंज होगा ही होगा, मैंने शुरुआत में आपको ये चीज सिखाई है, जबकि एन इसने ऐसा कैसा दे दिया, एक ही तो भले ही हम मान जाते हैं कि साहब ये तो चेंज नहीं होगा लेकिन ये तो चेंज होगा, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी। सेकंड लास्ट सवाल आज की क्लास का कि साहब आपको अल्फाबेट भी दे दिए और नंबर्स भी दे दिए, तो सबसे पहले तो आप इस चार को चेंज करो, ये खड़ी पाई सबसे नजदीक थी तो खड़ी पाई सबसे नजदीक आएगी, ये वाला कोना बाद में था तो ये वाला कोना बाद में आकर ऐसे बन जाएगा। तो चार ऐसा है कहां कहां, देखो इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, ये तो सब में ही है। चार के बाद अगर सात को देखें तो सात जो है वो ऐसा बनेगा, तो भाई सात ऐसा इसमें है, इसमें नहीं है। आप तो ये देखो जो जो ऐसा का ऐसा दिख रहा है ना हूबहू, वो गलत हो जाएगा। जैसे इसमें पांच नहीं दिख रहा, तीन क्यू ई एल और डी, ये सब चेंजेस है, ठीक है, कोई बात नहीं, देख लेते हैं। ये पांच का ये खुला मुंह इस तरफ है, तो भाई ये खुला मुंह जो है वो इस तरफ आएगा, ऐसा बनेगा पांच, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है, देखो आप ये गलत हो गया। अब इन दोनों में फर्क देख लो कहां है, जैसे तीन इसने सीधा सीधा दे रखा है तो ये आंसर नहीं हो सकता, मेरा आंसर क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। आज के दिन का आखिरी सवाल कर लेते हैं।
देखो ये दोनों बॉक्स को देखता हूं, ये दोनों गोलों को देखता हूं, ये दोनों गोले तो ऐसे कैसे रहेंगे ना, ये इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है तो एक तो ये कट जाएगा, चारों में ही है। अब आगे देख लेते हैं, ये ऐसे घुमा हुआ है, यानी कि ये वाला नोक यहां होगा और ये ऐसे बन जाएगा, आपकी बार ऐसे बन जाएगा, आगे जाके ऐसे बन जाएगा, ठीक है ना। तो आप ये देखो ये है किसमें, ऐसे घूम के ये भी ऐसे आ रहा है, ऐसे घूम के ये भी ऐसे आ रहा है, ये नहीं आ रहा। अब इन दोनों में क्या फर्क है, अगर आप देखो तो ये दोनों एक जैसे ही दिख रहे हैं आपको, लेकिन यहां इसने इसको थोड़ा सा बड़ा बना दिया, ये मेरा आंसर नहीं हो सकता। मेरा आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। तो ये हमारे आज की क्लास थी, आपको कैसी लगी बताना जरूर, कोई शिकायत भी हो तो आप मुझे जरूर बताइएगा। बाकी तो कुछ कमियां आप में है, कुछ मेरे में है, मिलकर दूर करेंगे इसको, ठीक है ना। लेकिन आपको आपकी मंजिल तक मैं पहुंचा दूंगा, ठीक है। कोई भी समस्या हो तो आप मुझे बताइएगा जरूर। और वीडियो अगर आपको ठीक लगा हो, ऐसा लगा हो ना कि हाँ यार इसको दूसरी जगह भेजना चाहिए, तो दूसरे दोस्तों को भी भेजना। निःशुल्क पढ़ रहे हैं और मजेदार पढ़ रहे हैं, जो एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट है सिर्फ वही पढ़ रहे हैं। पूरी क्लास के दौरान हम लोग कोई फालतू बात नहीं करते, जो वास्तव में पढ़ाई की बात होती है वो करते हैं। और एक चीज और मत भूलना, सब्सक्राइब बटन दबाना मत भूलना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।